हे गाइस, तो अभी अभी जो एक बहुत ही बड़ी सैड न्यूज़ आई है, जी हाँ, जो कि है Bhuwan bham को लेके। जैसे कि आप लोग को याद होगा, कुछ वीडियोस पहले मैंने आप लोग को बताया था कि भाई Bhuwan bham वो जो है काफ़ी टाइम से इनएक्टिव है अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, यूट्यूब हो या कोई और प्लेटफॉर्म, वो जो है वहाँ पर एक्टिव नहीं है। मैंने उस समय आप लोग को रीज़न भी बताया था कि भाई उनके जो डैड है वो जो है कोविड से गुजर रहे हैं, जिसकी वजह से Bhuwan bham वो उसमें बिजी है। लेकिन अब यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी सैड न्यूज़ आई है। सैड न्यूज़ ये है कि भाई Bhuwan bham उनके जो मॉम एंड डैड है वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। जी हाँ, डिस्प्ले पर आप लोग देख सकते हैं। Bhuwan bham उन्होंने जो है ये वाली पोस्ट अपलोड की अपने मॉम एंड डैड के साथ और कैप्शन में कहा, lost both my life lines to Covid. आई और बाबा के बिना कुछ भी पहले जैसा नहीं रहेगा। एक महीने में सब बिखर चुका है, घर, सपने, सब कुछ। मेरी आई मेरे पास नहीं है, बाबा मेरे साथ नहीं है। अब शुरू से जीना सीखना पड़ेगा, मन नहीं कर रहा। क्या मैं एक अच्छा बेटा था? क्या मैं उन्हें बचाने के लिए सब कुछ कर पाया? मुझे ये सवालों के साथ हमेशा रहना पड़ेगा। इन्हें दोबारा देखने के लिए इंतजार नहीं कर सकता। मैं विश करता हूँ वो दिन जल्द ही आए। अब भाई ये सैड न्यूज सुनने के बाद जितने भी यूट्यूबर्स हैं, जैसे कि आशीष, कैरी, जितने भी लोग हैं, उन्होंने कुछ ना कुछ कमेंट किए हैं, स्टोरीज अपलोड किए हैं। आइए देखते हैं। जैसे कि आशीष, उन्होंने कहा, तुमने वो सब कुछ किया जो तुम कर सकते थे भुवन, मुझे पता है, और तुम एक बहुत ही अच्छे बेटे थे जो किसी भी पेरेंट्स को मिल सकता था। उन्होंने तुम्हें बहुत अच्छे से बड़ा किया और तुमने उन्हें अच्छी जिंदगी दी। एक क्रिएटर से पहले तुम एक अमेजिंग बेटे हो, इसमें कोई शक नहीं। हम सब तेरे साथ है मेरे भाई। फिर कहा, शॉक्ड, हम सब तेरे साथ है भाई, हमेशा रहेंगे। तुम्हारी जगह पे कोई भी नहीं हो सकता, कोई भी तुम्हारा दर्द नहीं जानता जिससे तुम गुजर रहे हो। वो तुम्हें बहुत प्यार करते थे भुवन। मेरी और मेरी पूरी फैमिली की दुआएं तुम्हारे साथ है। ओम शांति। यहाँ पर carryminati उन्होंने कहा, ऑलवेज here for you भैया। और भी भाई बहुत सारे कमेंट्स है। डॉली सिंह ने कहा, I am so sorry Bhuvan. Rajkummar Rao उन्होंने कहा, I am sorry भाई तुम्हारे लॉस के लिए, तुमने बहुत कुछ किया। हम सब कुछ कर देते हैं जो हम कर सकते हैं, पर कोई भी डेस्टिनी को बदल नहीं सकता। मैं ये कह सकता हूँ वो तुम्हें कभी नहीं छोड़ेंगे, उनकी ब्लेसिंग्स हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी। गॉड तुम्हें ताकत दे। I am always there. Harsh Beniwal उन्होंने कहा, स्टे स्ट्रॉन्ग भाई, ओम शांति। मुंबईकर निखिल उन्होंने कहा, मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता तुम कैसा फील कर रहे होगे। फ्लाइंग बिस्ट ने कहा, ये पढ़कर बहुत झटका लगा, तुमने हमेशा अपने पेरेंट्स को बहुत बहुत प्राउड फील करवाया। लक्ष्य ने कहा, पता नहीं अच्छे लोग हमें जल्दी क्यों छोड़ देते हैं। मॉर्टल ने कहा, भुवन भाई हम सब आपके साथ हैं, prayers, power and love to you, stay strong. Varun Dhawan ने कहा, so sorry for your loss भाई, स्टे स्ट्रॉन्ग। तन्मय भट्ट उन्होंने भी कमेंट किए, I love you Bhuvan. और भी कई सारे कमेंट्स है। अनम दरबार ने कहा, स्टे स्ट्रॉन्ग। मैक्सटन, भुवन भैया you must be feeling empty right now but stay strong. यहाँ पर आशीष चंचलानी उन्होंने जो स्टोरी डालते हुए कहा, मेरे भाई को आप लोगों की दुआओं की जरूरत है, वो बहुत ही मुश्किल समय से गुजर रहा है। यहाँ पर अमित भड़ाना उन्होंने कहा, रहम कर ऊपर वाले। एंड ये रही कुछ और स्टोरीज जैसे कि एंग्री प्राश, लक्ष्य, उन सब की। अब यहाँ पर Bhuwan bham के जो मैनेजर है उन्होंने भी जो स्टोरी पोस्ट किए है, उन्होंने कहा, पिछले पांच हफ्ते बहुत ही कठिन थे। एक महीने पहले हमने बाबा को खो दिया और दो दिन बाद हमने आई को भी खो दिया इस भयानक वायरस की वजह से। तो भाई ये थी एक सैड न्यूज़ Bhuwan bham को लेके। मैंने जितने भी कमेंट्स थे, जो भी रिएक्शन था यूट्यूबर्स का या किसी और का, मैंने आप लोग को बता दिया। बाकी यार आप लोग भी दुआ करो उनके लिए। सो बस गाइस आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है। यही थी एक सैड न्यूज़। बाय।